Hello guys, welcome back to the channel. स्वागत करते हैं एक और नए वीडियो में। फ़िलहाल जो है मैं हूँ इस समय गांव में, और पिछली बार हम लोगों ने ये देखा था कच्चे पपीते अब जो है पकना शुरू हो गए हैं। तो इधर साइड आप देख सकते हो एक पपीता जो है पक चुका है, तो इसी को आज हम तोड़ने वाले हैं, ठीक है। और बीही भी पकना शुरू हो गई है। ये मैंने एक ज़्यादा अच्छे से तो नहीं पक रही हैं, बट कुछ इस प्रकार से पक रही हैं, ये आप देख सकते हो। देखो धान अब पक गई है, अब इसका कटाई का सीज़न आ गया है। ये एलोवेरा आप देख सकते हो, यहाँ पर लगा है गाइस एलोवेरा, काफ़ी सारे एलोवेरा यहाँ पर लगे हुए। ये अदरक बोई हुई है, जिंजर, ये कुछ इस प्रकार से देख सकते हो, जिंजर के पेड़ इस प्रकार से होते हैं और नीचे ज़मीन पे जिंजर है, ऊपर इसके पेड़ कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो। एलोवेरा के काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं, औषधि पौधा है एक, और इसको खाने का वैसे टाइम नहीं मिल पाता, घर में इतनी सारी चीज़ें खाने को मिल जाती है कि इसको खाने का टाइम नहीं मिल पाता। और यहाँ पर लगे हुए हैं टमाटर, और लाल भाजी भी लगी हुई है, उधर गोभी लगी हुई है, इधर बैगन लगा हुआ है, मूली भी लगी है, इधर मिर्ची लगी है, और इसमें लहसुन लगी हुई है। लहसुन अभी रिसेंटली दो से तीन दिन पहले बोई गई है, तो अभी इसमें अंकुरण नहीं हुए हैं। और इधर साइड क्या है वो मुझे नहीं पता। तो कुछ इस प्रकार से आप जो है देख सकते हैं हमारे गांव के खेत। समय समय से चीज़ें बदलती रहती हैं। यहाँ पर अभी सब्ज़ी वगैरह ठंडी में काफ़ी ज़्यादा सब्ज़ी एकदम ताज़ी खाने को मिल जाती है। और कुछ इस प्रकार से यहाँ का सीन देख सकते हो। मैं तो फ़िलहाल पपीते तोड़ने आए थे, और ये पपीता पक गया है और ये बीही भी पक गई है, काफ़ी सारी लगी हुई है। ये मैं अभी आपको एक और बीही दिखाता हूँ। ये देखो, ये उतनी अच्छी पकी नहीं है लेकिन अच्छी है। ये कुछ इस प्रकार से देख सकते हो। ये ज़्यादा पकी थी बट मैंने इसको खा लिया है आधा। ये कुछ इस प्रकार से देख सकते हो। तो चलिए फ़िलहाल जो है आ, इस पपीते को तोड़ते हैं। वैसे एक एक करके पपीते पक रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा है। ये एक पक रहा है, अब इसका नंबर है, देख सकते हो हल्का हल्का येलो दिखाई दे रहा है यहाँ से, मतलब ये पकेगा फिर ये पकेगा। तो चलिए फ़िलहाल इस पपीते को तोड़ते हैं। तो चलिए गाइस फ़िलहाल इस पपीते को तोड़ते हैं और इसका ब्रेकफास्ट करते हैं, और इसके बाद फिर टूट जा, टूट नहीं रहा है, हाँ ये टूट गया। तो कुछ इस प्रकार से गाइस आप देख सकते हो पपीते अभी धीरे धीरे पक रहे हैं और काफ़ी सारे लगे हुए हैं, आराम से पकते जाएंगे। और चलिए फ़िलहाल जो है ब्रेकफास्ट में आज हम ये पपीते खाएंगे और बेही का ब्रेकफास्ट करने वाले हैं, क्योंकि एकदम ताज़ी चीज़ें नहीं मिलेगी शहर में। और आज मेरा गांव में आखिरी दिन है। और ये जो पेड़ देख रहे हो ना आप, ये वाला, ये नींबू का पेड़ है।
और मौसम्बी का पेड़ ये छोटा सा लगा हुआ है, आप देख सकते हो, मैं दिखा देता हूँ। ये जो आप देख रहे हो ना पेड़, ये वाला मौसम्बी का पेड़ है। ये अभी काफ़ी ज़्यादा छोटा है, इसको बड़ा होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा वैसे। और इधर देखो लगे हुए हैं सीताफल, बट अभी पके नहीं है ज़्यादा। और इधर हमारे चचा लोगों की बीही का पेड़ लगा हुआ है, जामफल का, इधर साइड। तो कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ये चाचा लोगों की अदरक कुछ इस प्रकार से बोई हुई है, देख सकते हो। ये अदरक के पेड़ है, जिंजर के पेड़। ये टंकी है, इसमें पानी भरा है, फिलहाल अभी है नहीं। और कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा पका है पपीते। और ये हमारी गाय है जो कि हमें दूध देती है, ताज़ा दूध मिल जाता है गांव में। और ये उसका बच्चा है, ये छोटा सा, ये काफ़ी बड़ा हो गया है। पिछले साल मैंने इसको, इसकी फ़ोटोज़ इंस्टाग्राम पर शेयर की थी। अगर आपने इंस्टाग्राम में हमें फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि इंस्टाग्राम आईडी है Dharmendra underscore zero nine double two. और कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं गाइस यहाँ का। और यहाँ पर अब लगेगी आलू, ये यहाँ पर लगने वाली है आलू। तो चलिए गाइस फिलहाल की वीडियो में इतना ही। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन पर ज़रूर पूछना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।